जो बैद रुम है बैद रूम की बात करें, तो बैद रूम देख सकते हैं इन्होंने याँ बिंडो दे रखा है और जो बैद रूम का साइज ए 11 का साइज है नमसकर दोस्तों स्वागात अब के हमारे चैनल in mayite building house में स्वागज में बनावा ये मकान किश्पकार से बनाया गया है तो सबसे पहले आप सामने का फरेंट लोग देख सकते हैं यहाँ पर दो रूम में अलग-अलग एक रूम का इन्होंने बाहर से इंट्री दे रखा हैं तो आप देख सकते हैं जैसी हमने घर के अं अंदर एंट्री लिया तो सामने जीना बना रखा और बैडरूम है बैडरूम इससे बात करें तो बैडरूम देख सकते हैं इन आप से बिंडो दे रखा है और जो बैडरूम का साइज घार coffin का साइज इसी में इन्होंने कालमारी वाला साइज छोड़ रखा है जो की अलमारी का आप दिखा देता हूं आपको में पहले आप सामने का लुक देख सकते हैं और जो अलमारी के साइज की बात करें और इसमें इन्होंने बगल में छोटा सा पूजा रूम बोनाया है और यहां पर अल इन्होंने 8 feet पे slab डाल दिया है यहां पे और इस पेस देख सकते हैं काफी है स्पेस अगल्ग जैसे इन्होंने इसके बगल में रूम बना रखा है और जो विंडू देख सकते हैं यह जो चौखक लगा है इसकी बात करें तो तो तीन बाई साथ का चोखट है यह और इसमें सेम टू सेम बगलग कही जैसा इन्होंने लोग दे रखा है इसमें भी एक अलमारी बना रखी है इसमें बाद में अलग से फिडिंग करवाना है इसमें इनको तो देख सकते हैं कुछ इस परकार से सोगज में इन्होंने कुछ डिजाइन बनाया घर्म के अंदर और जो इसकी बात करें इसके अंदर एक स्लैब भी डलवा रखा है जो पुजा रूम बना रखा है दोनों तरफ से स्लैब इसका खा लिए दो पाटिशन दे रखें और एक सामने आपको देखने को मिल जाता है बैडरूम एक और और बात करें रूम की तो इस रूम में भी सेम टू सेम इसके रूम के बगल में एक किचन भी बना रखा है और साइज देख सकते हैं काफी बड़ा साइज है और आप देख सकते हैं सामने का लुक काफी अच्छा भी हुए और उसी की बगल में इन्होंने एक बैठक रूम बना रखा है जो कि बाहर के गैस्टों अगर आते हैं तो यहां पर बैठने के लिए इन्होंने एक रूम यहां बना रखा है और रूम की साइज की बात करें है तो 11,11 तो यह साइज यह बी और जीना देख सकते हैं चोडाई की बात करें तो एक से देड़फिट की जीना है साइज और आप उपर का लुक देख सकते हैं इन्होंने अभी ऊपर कॉलम भी छोटा रखें अब बनाना है इनको है एक है दो दुस्तों मिलते हैं स्क्राइब करें बैल आइकन को परिश करें